हेलो स्टूडेंट्स, आज की हमारी worksheet है worksheet नंबर 63 और इस worksheet में हम लोग क्लास थ्री टू फाइव के बारे में डिस्कस करेंगे। और ये जो worksheet है ये 16/9/2020 के लिए है। इस जगह पर आप लोग अपना कक्षा और सेक्शन लिखेंगे और यहाँ पर बच्चे अपना नाम लिखेंगे, फिर यहाँ पर अपने टीचर्स का नाम लिखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हेल्दी वेजिटेबल्स मतलब सब्जियों के नाम का पता लगाइए, ठीक ना। और जो वेजिटेबल्स होते हैं वो हेल्दी होते हैं, स्वास्थ्यपरक होते हैं। तो इसके बारे में हमें आज पढ़ना है। तो देखते हैं इसमें क्या-क्या जानना है। इसमें कह रहा है कि सब्जियों के नाम का पता लगाना है। तो मेरा नाम में, मेरे नाम में ही फूल है, आप इसको देख रहे हैं ना। तो इस सब्जी को क्या कहते हैं? तो ये सब्जी है फूल गोभी, ठीक। तो इसको हम लोग लिखेंगे फूल गोभी, ठीक। तो इस तरह से आपका एक नाम हो गया। ऐसे ही सारे सब्जियों के नाम हमें लिखने हैं। तो इस सब्जी के हमने देख लिया कि इसका नाम हो गया, पहला का हो गया फूल गोभी। एंड सेकंड है, सेकंड है आपका, देखिए इस सब्जी को आप पहचानते होंगे, ठीक ना। तो ये जो है ये क्या है, कह रहा है जब आप मुझे काटते हैं, जब आप मुझे काटते हैं तो आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। आपने देखा होगा कि जब भी कोई प्याज काटता है तो आंखों में आंसू आ जाता है। You cry when you cut me, जब आप मुझे काटते हैं तो आप रोते हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये है प्याज। तो इसके लिए हम लोग लिखेंगे आधा प या ज, प्याज। ये कौन सी सब्जी है? तो ये है प्याज। अब तीसरी सब्जी हम देखते हैं। तीसरी सब्जी है मैं लाल और गोल हूँ। देखिए यहाँ पर तीसरी सब्जी है, ये कह रहा है कि मैं लाल और गोल हूँ, आप मुझे पकाकर या कच्चा भी खा सकते हैं। सलाद में हम लोग टमाटर कच्चा काट कर खाते हैं और या फिर पकाकर भी टमाटर को सब्जियों वगैरह में डाल करके खाते हैं। तो इसको पकाकर भी खाया जाता है और फिर कच्चा भी खाया जा सकता है। तो इसका नाम हम लिखते हैं, इसका नाम है टमाटर। देखिए इसका नाम हो गया टमाटर। ये तीसरे वाली का हो गया टमाटर। अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है चौथा, कह रहा है मैं भूरे रंग का हूँ और ज़मीन के नीचे उगता हूँ, आप मुझे उबाल कर भी खाते हैं। तो ये जो सब्जी है आप इसके बारे में जानते हैं, ये क्या है, ये आलू है। तो इसका नाम लिखना है हमें। तो चलिए इसका नाम लिखते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं इसका नाम।
आलू, ठीक ना। तो ये चौथे का हो गया आलू। अब पांचवा देखते हैं, पांचवा क्या क्या है। पांचवा कह रहा है कि दिए गए, नीचे दिए गए चित्र में से कोई भी चार सब्जियों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। तो यहाँ सबसे पहले आप इस चित्र को देख लीजिए। यहाँ बैगन दिख रहा है, ठीक, गाजर दिख रहा है, और क्या दिख रहा है, और हरी मिर्च दिख रही दिख रही है, फूल गोभी दिख रहा है, पत्ता गोभी दिख रहा है, ठीक ना। यहाँ कुछ प्याज भी दिख रहे हैं लाल लाल, और ये चुकंदर भी दिख रहा है, ठीक ना। बहुत सारी सब्जियां हैं। यहाँ लौकी भी दिख रही है। तो आप कोई भी चार सब्जियों के नाम लिख दीजिए। जैसे मान लीजिए पहला आप लिख दीजिए लौकी, लौकी, दूसरा है गाजर, तीसरा है प्याज, और चौथा है बैगन। आप लिख सकते हैं बैंगन। तो इस तरह से चार सब्जियों के नाम हो गए। अब छठा है कि हमें सब्जियां क्यों खानी चाहिए और सब्जियां खाने के कोई चार फायदे लिखिए। तो ठीक है, इसको भी हम लिखेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं। और सातवां भी है कि खाना पकाने से पहले सब्जियों को धोना क्यों आवश्यक है, कि धोना क्यों चाहिए। तो चलिए ये दोनों प्रश्न के उत्तर थोड़े लंबे होंगे, इसको हमने दूसरे जगह लिखा है, इसको दूसरे जगह से ले लेते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ छठा प्रश्न है, हमें सब्जियाँ क्यों खानी चाहिए, सब्जियाँ खाने के कोई चार फायदे लिखिए। तो इसका उत्तर है, हमें सब्जियाँ ज़रूर खानी चाहिए। सब्जियाँ खाने के निम्नलिखित फायदे हैं। पहला, एनीमिया को दूर करता है। दूसरा, दांतों के लिए फ़ायदेमंद होता है। तीसरा, त्वचा और बालों के लिए लाभदायक होता है। और चौथा, कैंसर से बचाव करता है। और नेक्स्ट है सातवां प्रश्न है कि खाना पकाने से पहले सब्जियों को धोना क्यों चाहिए। तो इसका उत्तर है, सब्जियों को जब बाजार से लाया जाता है तो उस पर धूलकण तथा खेती में उपयोग किए गए कीटनाशक और अन्य भी रासायनिक उर्वरक लगे होते हैं, इसलिए सब्जियों को धोना चाहिए। तो इस तरह से आपके सातों प्रश्न हो गए और आपका worksheet भी कंप्लीट हो गया। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट worksheet में, तब तक के लिए गुड बाय।